सुहेल देव भारतिय समाज पार्टी के कार्यकरताओं ने मनाया 22 वास्थापना दिवस जनपद अम्रोहा में सुहेल देव भारतिय समाज पार्टी का 22 वास्थापना दिवस कि सुहिल देव भारतिय समाज पार्टी का गठन वर्ष 2002 में वन्चितों वर्षोशितों, दलित, पिछडों और अल्पसंख्यकों न्याय दिलाने के उद्देशे से स्थापित की गई सुभासपा का ये 23 वर्ष में प्रवेश सभी की समर्पन का परिनाम है बीते 22 वर्ष कई खटे मीठे अनुभव से भरे रहे किंतु पार्टी के सक्रिय पदादिकारी, निश्थावान कार्यकर्ता और जन समर्थन का परिनाम है कि हम निरंतर बढ़ते जा रहे हैं आज सुहिल देव भारतिय समाज पार्टी के उत्तर प्रदेश में NDA गटबंधन में शामिल है और जनता से जुड़ी समस्याओं को उठाने का काम कर रही है राष्ट्रिय अध्यक्ष उम्प्रकाश राजभर के पास पंचायत राजविभाग अलपसंख्य कल्यान हज एवं वफबोर्ड की जिम्मिदारी है जिस से सर्व समाज का काम हो रहा है जनता बहुत तेजी के साथ सुहेल देव भारतिय समाज पार्टी की ओर देख रही है और जुर रही है इस दोरान मोहम्मद यूनुस सेफी प्रधान, आदेश अम्रुही, धर्मवीर सिंग बहलिया, डॉक्टर शून्य जगत सिंग, बाबु रामपाल, जस्वीर चौहान, गुड्डु, जमाल उद्दीन, प्रेन सिंग प्रजापती, शफी कहमद, सलीं, नरेश पाल आदी लो गठन किया, तबसे संगर्स करते हुए, दो हजार सत्रे में हमारी पार्टी, बीजेपी गठवंदन में आई, और बीजेपी गठवंदन से, चार विधायक हमारी पार्टी के बने, 2022 के चुनाओं में हमारा घटवंदर समाजवादी के साथ हुआ आज स्वेल्देभार के समाज पार्टी के 6 विधायक हैं एक एमेल से और 2027 का जो चुनाओं होगा इसमें बहुत बुड़ी निरनाय घ्वोमी करे पार्टी के राष्चे अद्यक्स मान्यों प्रकास राजवर्जी दवे कुछलो सोसित बंचिस समाज के लिए रड़ाई सड़क से लेके सड़न तक लड़ने का काम कर रहे हैं आप लोग भली भापी परिचीत हैं कि जमीनी नेता सच बोलने वाला अगर उत्रप्रदेश में आज की तारिश में है तो वो मान्यों प्रकास राजवर्जी है इसी को लेके सुर्देव राजवर्जी के चित्र पर माल्यार पढ़ कर हम लोग ने सुर्दे भारत्य समाज पाल्टी का 22 मा इस्थापना के बस मनाया